नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे दीर्घायु योग यानी अच्छी आयु के वो कौन से योग बनेंगे। सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने जा रहा हूं। उदाहरण कुंडली आपके सामने लेके आया हूं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। आप लोगों के मेरे पास रिस्पॉन्स आए, कमेंट्स आए कि शास्त्री जी आज तक आपने दीर्घायु योग यानी अच्छी आयु के योग के बारे में नहीं बताया, तो आपके सामने ये video लेके आया हूं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और आप लोगों के मेरे पास रिस्पॉन्स आए तो मैं ये आपको बताने जा रहा हूं। दस योग यानी कुंडली के अंदर दस सूत्र, वैसे तो सूत्र बहुत बनते हैं पर प्रमुख रूप से जो दस सूत्र है वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, सबसे पहले ये योग, अगर लग्नेश बली हो और केंद्र में बैठा हो और शुभ ग्रह भी केंद्र में हो तो ये आपके अच्छी आयु को दर्शाता है। तो कुंडली के माध्यम से अगर आप देखेंगे तो आप देखिए तुला लगन की कुंडली है, शुक्र केंद्र में और अपने मित्र की राशि में, और बुध, चंद्र, गुरु और शुक्र जो कि शुभ ग्रह है केंद्र में बैठे हैं, तो ये एक दीर्घायु योग बनता है। दूसरा, इसी प्रकार अगर दसवें भाव में मंगल हो और नवम भाव में गुरु, माफ कीजिए, दसवें भाव में मंगल हो और नवम भाव में गुरु और पंचम भाव में चंद्रमा, तो ये भी दीर्घायु योग की निशानी मानी गई है। अब तीसरी, लग्नेश अगर सूर्य का मित्र हो, लग्नेश अगर सूर्य का मित्र हो, लग्नेश और सूर्य दोनों के दोनों केंद्र और त्रिकोण में बैठे हों तो भी दीर्घायु योग बनता है। अब देखिए तुला लगन है, तुला लगन के जो स्वामी होते हैं शुक्रदेव, और सूर्यदेव में तो मित्रता नहीं होती, पर अगर यहाँ पे चार कर्क लगन है, अगर यहाँ पे नौ धनु लगन है, अगर यहाँ पे बारह लिखा है मीन लगन है, या फिर एक और आठ यानी मेष या वृश्चिक राशि है, और सूर्य कुंडली के अंदर अच्छी पोजीशन में है और लग्नेश भी, तो यहाँ पे ये भी दीर्घायु के योग बनते हैं। साथ ही साथ अगर लग्नेश लग्नेश और अष्टमेश दोनों चर राशि में हो, लग्नेश और अष्टमेश दोनों चर राशि में हो, तो भी ये दीर्घायु के योग बनते हैं। अब देखिए लग्नेश केंद्र में गुरु और शुक्र के साथ हो, जैसे लग्नेश यहाँ पे अगर सपोज करो यहाँ पे छह लिखा है तो ये कन्या लगन होगी, तो बुध अगर शुक्र और गुरु के साथ हो, और किसी पाप ग्रह से दृष्ट ना हो तो भी ये एक दीर्घायु योग बनता है। अब देखिए अगला एक योग बनाता बताता हूं आपको। कुंडली के अंदर राहु, राहु देव जैसे यहां पे तो नवम भाव में बैठे हैं, अगर ये तीसरे, छठे और बारहवें भाव में हो और लग्नेश बली हो, अच्छी डिग्री से, अच्छी डिग्री का हो, तो भी अच्छी आयु के योग बनते हैं। अच्छा, दूसरी अब मैं बताता हूं आपको, आठवें भाव में कोई भी लगन हो और आठवें भाव में कोई भी राशि हो, शनि आठवें भाव में हो, तो ये भी अच्छी आयु के योग माने जाते हैं। हालांकि शनि आठवें भाव में जीवन को जरूर संघर्ष में बना देता है, कष्ट भी देता है, पर जातक की आयु बहुत अच्छी देखी गई है। आयु, शनि आयु के दाता, अष्टम भाव से आयु देखे, देखी जाती है, तो यहां पे शनि का खुद होना आयु को लंबी बना देता है। लग्नेश अगर बली हो और शुभ ग्रह से दृष्ट हो तो भी अच्छी आयु के योग माने गए हैं। चंद्रमा और लगन पर शुभ ग्रह की दृष्टि हो, यानी ये पहला भाव, इस पे शुभ ग्रह की दृष्टि हो और चंद्रमा इस पे भी शुभ ग्रह की दृष्टि हो। शुभ ग्रह मतलब कैसे? गुरु, शुक्र, बुध, इन पे अगर शुभ ग्रह की दृष्टि हो तो जातक की आयु को अच्छी माना गया है। अब दूसरा, चंद्रमा भाग्य भाव में हो, अपनी राशि में हो या ऊंच की राशि में हो, और अपनी राशि मतलब अगर चार यहां पे लिखा हो भाग्य भाव में और चंद्रमा यहां पे हो, या फिर यहां पे दो लिखा हो, वृषभ राशि में चंद्रमा ऊंच के होते हैं और किसी पाप ग्रह की दृष्टि ना पड़ रही हो, तो इसमें भी एक अच्छी आयु के योग देखे गए हैं, यानी आप कह सकते हैं कि अच्छी आयु के योग बनते हैं। तो दोस्तों दस योग बताए मैंने आपको कुंडली के हिसाब से, दस सूत्र जिसमें एक अच्छी आयु के लिए जो सूत्र जो कि अच्छी आयु को दिखाते हैं मैंने आपको बताया सरल तरीके से कुंडली के माध्यम से। अगर मेरी video अच्छी लगी होगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।